दरंजे गावडे का सियासी तूफान अब थमने का नाम नहीं ले रहा है। साथ राजनातिक तौर पर गावडे के पास खोने को कुछ नहीं लेकि विरार के ठाकुर परिवार के पास खोने के लिए भी बहुत कुछ है। से जुड़ते जा रहे हैं। कोई लोग अब गावडे के पोजिश्यते विधाय के रूप में देखना पसंद कर रहे हैं। और जिस तरह से गावडे लगातार लोगों के बीच में अपनी उपस्तिती दर्ज करवाते हुए छेतर के युवाओं के बीच अपना विष्य स्थान बना रहे हैं। उससे अन्य राजनेतिक दल और खास दोर से बव्या से जुड़े लोग कहीना की बोखला हुए नजर आ रहे हैं। गावडे इस समय उस मजबूत पायदान पर खड़े हैं जहां से वह जीच के मोहने पर खड़े किसी भी पाट्डी के उम्मीद्वार का राजनेतिक समिगरण बिगार सकते हैं। किन्तु इतना तो पक्का है कि गावडे जिस तरह से अपनी राजनेतिक ताकतों को बढ़ाने में लगे हुए हैं तता लगातार लोगों को जोड़ने में लगे हुए हैं उस सबका पर्योग इन विदानसबा चुनाओं में बहुचन विकास अगाडी के उम्मीद्वार के होने जा रहा है दंजे गावडे 94ere विदानसबा चुनाओं में अगसों कड़े नहीं होते तो वह किसी ने किसी पार्टी के उमीदवार का साथ देंगे किसका समर्थन करेंगे यह तो नहीं पता किन्तु इन चुनाओं में किस पार्टी का विरोध करेंगे किस क्योंकि किसी भी राज्यतिक पार्टी के उम्मीद्वार को नाला सुपरा विधांसभा चुनाव में विजय पता का फैराने के लिए धंजय गावड़े का समर्थन लेना ही होगा क्योंकि बिना धंजय गावड़े के समर्थन वैसायोग के बिना किसी भी पार्टी के मेकर की भूमिका भी निबा सकते हैं वे आने वाले कुछी दिनों में गावडे की संभवत है भूमिका सपश्ट होने वाली है और उमीद है कि जल्दी सारे राज बेपरदा हो जाएंगे